Ershya. बहुत दिन पहले की बात है। रामपुर में खिलौने गढ़ने वाला एक मशहूर शिल्पी था। उसके रामदत्त तथा सोमदत्त नामक दो पुत्र थे। जब वे दोनों बड़े हुए तब उनके पिता का देहांत हो गया। रामदत्त भी अपने पिता के समान खिलौने बनाने में कुशल था, इसलिए अपने पिता की खिलौने की दुकान को वह खुद चलाने लगा। दूसरा पुत्र सोमदत्त शिक्षा में बड़ी अभिरुचि रखता था, इसलिए उसने पढ़ाई में अपना मन लगाया। अपने गांव में एक गुरु के यहाँ शिक्षा समाप्त की। तब बड़े भाई रामदत्त ने सोमदत्त को मथुरा नगर में पंडित जगन्नाथ के यहाँ भेजा। पंडित जगन्नाथ के यहाँ अनेक विद्यार्थी पढ़ते थे, फिर भी सोमदत्त ने यह ख्याति प्राप्त की कि सभी विद्यार्थियों में वही ज़्यादा बुद्धिमान है। इस पर सोमदत्त का अहंकार बढ़ गया। उन्हीं दिनों में पंडित जगन्नाथ के यहाँ आनंद नामक एक और शिष्य आ पहुँचा। आनंद न केवल असाधारण बुद्धिमत्ता रखता था, बल्कि वह स्वभाव से भी सबके प्रिय बन गया। उसकी अक्लमंदी पर सब लोग आश्चर्यचकित थे और उसका विशेष आदर भी करते थे। आनंद को सब प्रकार से अपने में बड़ा चढ़ा देख सोमदत्त उसके प्रति ईर्ष्या करने लगा, मगर वह अपनी ईर्ष्या को प्रकट किए बिना आनंद के साथ अच्छा व्यवहार करने लगा। एक दिन पंडित जगन्नाथ के सभी शिष्य समिधियां लाने जंगल में चले गए। सोमदत्त बड़े स्नेह के साथ आनंद के कंधे पर हाथ डालकर स्नेह भरी बातें करते उसको अन्य शिष्यों से अलग ले गया। एक निर्जन प्रदेश में आनंद को गिराकर सोमदत्त ने एक बड़ा पत्थर उठाया और कहा, आज से मुझे तुम्हारा पिंड छुट जाएगा। यूं कहते वह आनंद का सिर फोड़ने को हुआ। इतने में कुछ विद्यार्थी उस ओर आ निकले। वे चिल्ला उठे, ठहर जाओ, यह तुम क्या करने जा रहे हो? सोमदत्त घबरा गया, पत्थर फेंक कर भाग खड़ा हुआ। उदास चेहरा लिए घर लौटे अपने छोटे भाई सोमदत्त को देख रामदत्त ने पूछा, भैया उदास क्यों हो? क्या तुम्हारी पढ़ाई समाप्त हो गई? सोमदत्त ने सारी बातें अपने भाई को कहा सुनाई। आखिर वह रो पड़ा। सारी बातें सुनकर रामदत्त ने सोमदत्त को सांत्वना दी। थोड़े दिन बीत गए। कहीं से कोई खिलौनों वाला शिल्पी रामपुर में आया। उसने रामदत्त की दुकान के सामने खिलौने की अपनी दुकान खोल दी। नई चीज सबको प्यारी लगती है, इसलिए सभी लोग उसी दुकान से खिलौने खरीदने लगे।
सोमदत्त ने अपने मन में सोचा कि सच्ची कारीगरी का पता धीरे धीरे लग जाएगा। लेकिन सोमदत्त ने कुछ लोगों के मुंह से सुना कि उसके भाई के खिलौने अच्छे नहीं हैं। इस पर उसे लगा कि नया व्यक्ति खिलौने बनाने में कुशल हो सकता है, पर अपने भाई के खिलौने का अच्छा न होना असंभव बात है। एक दिन सोमदत्त अपने भाई की दुकान की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसे एक व्यक्ति दिखाई पड़ा जो खिलौने खरीद कर जा रहा था और उन खिलौनों पर फूला न समा रहा था। सोमदत्त ने पूछा, तुमने ये खिलौने कहाँ से खरीदे? नए दुकान से, उस व्यक्ति ने जवाब दिया। सोमदत्त ने दुकान पहुंचकर देखा कि उसका भाई रामदत्त एक खिलौना बना रहा है। उसके हाथ तो काम कर रहे थे, पर उसकी आंखें सामने की दुकान से खिलौने खरीदने वालों पर जमी हैं। उसे लगा कि उसके भाई का मन खिलौने बनाने में केंद्रित नहीं है। सोमदत्त ने रामदत्त की हालत जान ली। रामदत्त ने सिर उठाकर सोमदत्त की ओर देखा और आवेश में आकर पूछा, क्या रे, क्या तुम यह सोचकर चिंता कर रहे हो कि कोई हमारी दुकान में खिलौने खरीदने नहीं आता है? यह हालात ज़्यादा दिन तक चलने की नहीं। गांव के मुखिया की मुट्ठी गर्म करके उस नए दुकानदार को मैं गांव से ही खदेड़वा दूंगा। इसके बाद लोग झक मारकर हमारी दुकान से ही खिलौने खरीदने लेंगे। सोमदत्त ने भांप लिया कि नए खिलौने वाले की स्पर्धा की वजह से उसके भाई का मन विकल हो गया है, इसलिए वह खिलौने ठीक से बना नहीं पा रहा है। उसी क्षण उसे लगा कि किसी ने उसके गाल पर चपत लगाई है। तत्काल वह गौर लौट आया और उसी दिन मथुरा के लिए चल पड़ा। सोमदत्त ने गुरुकुल में जाकर जगन्नाथ पंडित के चरणों में गिरकर क्षमा मांग ली। इसके बाद आनंद से भी क्षमा मांगकर अपनी पढ़ाई जारी की। आनंद सोमदत्त के प्रति नाराज न था, इसलिए वे दोनों जल्दी ही गहरे दोस्त बन गए। अंत में सोमदत्त अपनी शिक्षा समाप्त कर पूर्ण पंडित बना और अपने गांव लौट आया। अपने छोटे भाई को पंडित बने लौट देख रामदत्त बड़ा प्रसन्न हुआ और उसने पूछा, तुम बीच में पढ़ाई छोड़कर घर लौट आए थे, फिर क्यों वापस चले थे? सोमदत्त ने कहा, मैंने एक नग्न सत्य को जान लिया है। हमसे ज़्यादा प्रवीण व्यक्ति दिखाई देता है तो उसके प्रति हमारे मन में ईर्ष्या का पैदा हो जाना सहज है, मगर ईर्ष्या यदि लगन में परिवर्तित हो जाती है तो हम अपनी उन्नति कर सकते हैं। यदि वह ईर्ष्या क्रोध में बदल जाती है तो हम अपने प्रतिद्वंदी का विनाश चाहते हैं, जिससे हमारा भी सर्वनाश हो जाता है।
मैंने जो भूल की उसे तुम्हारे आचरण के द्वारा पहचान ली। ये बातें सुन रामदत्त मुस्कुराया और बोला, तुम सच बताते हो। तुमको इस सत्य का ज्ञान कराने के लिए ही मैंने यह नाटक रचा। मेरा प्रतिस्पर्धी और कोई नहीं है, बल्कि पड़ोसी गांव का मेरा मित्र ही है। उसने मेरे ही खिलौने बेचे थे। यह नाटक तुम्हारे लिए उपयोगी बन पड़ा है।